पुपाल से बड़ी खबर आ रही है जहां प्रदेश शुद्यक्ष कॉंग्रस के अरुन यादव का बयान सामने आया है उन्होंने कहा प्रदेश में राहुल गांधी के चहरे पर ही जुनाव कॉंग्रस लड़ेगी पंचार्टी राज दिवस पर पीम मूदी की यूजनाव पर अरुन यादव ने कहा जूते चपल बातना बंद करें बीजेपी सरकार आदिवासी को उनकी मजदूरी पहले दे सरकार अरुन यादव ने कहा पैट्रोल डीजल के दाम बढ़ा कर लोगों की जेप पर डाका डाला जा रहा है पॉक्सो एक्ट में बदलाव को लेकर बीजेपी सरकार अपनी ब्रैंडिंग कर रही है सरकार के इस कदम पर अरुन यादव का बयान उन्होंने कहा प्रदेश में बेटियां सुरक्षित नहीं है और सरकार अपनी ब्रैंडिंग में लगी है जानकरी देंगे वैभव गुपता मेरा सयोगी पोन लाइन पर बने हुए हैं वैभव यहां प्रदेश उध्यक्षरूम यादो का बयान उन्होंने प्रधान मंत्री के जो दौरे को लेकर कहा मंडला के दौरे को लेकर जहां पंचायती राज दिवस पर नोंने रिशाना साधा की जूते चपल बातना बंद करें पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों पर बितांज और साथी साथ सुरक्षा व्यवस्ता में पॉक्सो एक्ट में बदलाओ को लेकर भी नोने तमाम तरेकी बाते कहीं किस तरह से देख रहे हैं उनके बयान को अब उनका विकास करना चाहते हैं तो उसके साथ मद्देश सरकार है वो पॉस्त कोईक्ट में बदला व उसके दो ब्रांडिंग करने जा रहे हैं तो अब इससे क्या होगा बिल्कुल यानि ये माना जा सकता है कि साफ तोर पर अरुन यादाव ने ये साफ कर दिया है कि कॉंग्रेस में अभी कोई फेस नहीं है चले शुक्रिया बहुत अमाम जानकारी के लिए तो आपको बताएं भूपाल सा खबर दे रहे थे जहां कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक शरुन यादाव ने कॉंग्रेस में फेस को लेकर चहरे को लेकर कहा कि कॉंग्रेस के लिए राहूल गांधी ही चहरा होंगे पंचायती राज दिवस्पर प्रदान मंत्री की यूजनाव पर होंगे कहा कि जूते चपल बातना बंद करे बीजवपे सरकार पैट्रोल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर भी उन्होंने तंस कसा पॉक्सो आक्ट में बदलाव को लेकर भी उन्होंने सरकार को आड़े हा प्रदान को लेकर दिवस्पर प्रदान को लेकर भी ह।